हर हर महादेव दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Roj kya karu में। दर्शकों, इस वीडियो में आपको बहुत ही विशेष उपाय बताने जा रही हूँ। यह उपाय आपको शनिवार के दिन करना है। शनिवार के दिन का बड़ा खास महत्व होता है, जिसके घर में संपदा की कमी होती है। यदि आपका व्यापार नहीं चलता है, आप पैसों के लिए बहुत परेशान हैं, आप बहुत सारे उपाय भी कर लिए फिर भी आपका कार्य नहीं हो रहा है, तो शनिवार के दिन मात्र आप यह छोटा सा उपाय करके देखिएगा। दर्शकों, आपके घर में धन संपदा की कमी नहीं रहेगी, आपके व्यापार में वृद्धि होगी। यह उपाय दर्शकों आपको सुबह के वक्त और प्रदोष काल दोनों समय में करना है। शनिवार के दिन आप पीपल के वृक्ष की पूजन करें और दूसरा पूजन आपको करना है शमी के वृक्ष के नीचे। पीपल के वृक्ष में अनेक देवी देवताओं का वास होता है। शनिवार के दिन यदि आप अपने घर से थोड़ा सा मिष्ठान, चीनी हो या गुड़ हो या आटा आप लेके जाइएगा पीपल के वृक्ष के नीचे और एक लोटा जल साथ में कच्चा दूध आपको लेके जाना है। कच्चा दूध आप पीपल के जड़ में समर्पित करके एक लोटा जल समर्पित करें और साथ में जो आप गुड़ या चीनी लेके गए हैं या आटा लेके गए हैं, आप उस पीपल के जड़ के समक्ष में रख दीजिएगा अपनी कामना करते हुए। जैसे आपकी कोई मनोकामना हो तो आप यह जब उपाय करें तो अपने मन में पूरा विचार बना के करें कि इस उपाय को हम लगातार करेंगे जब तक मेरे कार्यों में सफलता नहीं मिलेगी, कोई भी कार्य हो। उसके बाद दर्शकों, प्रदोष काल में आपको एक छोटा सा उपाय करना है। आप अपने घर से एक दिया, आटे का हो या मिट्टी का दिया हो, सरसों के तेल का आप लेके जाइएगा। यदि दर्शकों आपको लग रहा है कि शनि दोष है तो आप सरसों के तेल का दीप जलाएं। यदि व्यापार और संपदा की कमी है तो आप घी का भी दीप लगा सकते हैं पीपल के वृक्ष के नीचे शनिवार के दिन प्रदोष काल में। यदि सरसों के तेल का दीप लगाया जाता है तो शनि कभी परेशान नहीं करते हैं, उनके घर की समस्याएं परेशानियां दूर होती हैं। तो दोनों में से आप कोई भी दीप शनिवार के दिन प्रदोष काल में प्रज्वलित कर सकते हैं। और दूसरा दीपक आपको लगाना है शमी के वृक्ष के नीचे, क्योंकि शमी के वृक्ष के नीचे भी तीन देवताओं का निवास होता है। पहला गणेश जी, दूसरा भगवान विष्णु और तीसरा भगवान भोलेनाथ। तो यदि आप सुबह के वक्त शमी के वृक्ष में एक लोटा जल समर्पित करते हैं कच्चा दूध मिला के, और प्रदोष काल में आप एक दीप प्रज्वलित करते हैं तो आपके घर में सुख समृद्धि माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।